नमस्कार, आप देख रहे हैं DB Live. नजर डालते हैं इस वक्त की बड़ी खबरों पर। हरियाणा में एक महीने के भीतर तीन धमाके, फतेहाबाद में निजी बस में हुआ विस्फोट, हादसे में पंद्रह लोग जख्मी। मथुरा हिंसा की नहीं होगी सीबीआई जांच, सुप्रीम कोर्ट ने बीजेपी नेता की खारिज की अर्जी, कहा केंद्र को सीबीआई जांच थोपने का कोई अधिकार नहीं। दो दिन के अमेरिकी दौरे पर पहुंचे पीएम मोदी, वाशिंगटन डीसी एयरपोर्ट पर हुआ जोरदार स्वागत। दौरे के पहले दिन अमेरिका ने भारत को लौटाई करोड़ों रुपए की बारह प्राचीन प्रतिमाएं। बिहार टॉपर घोटाले में रूबी रॉय, सौरभ श्रेष्ठ और राहुल कुमार के खिलाफ एफ आई आर दर्ज, आईपीसी की धारा चार सौ बीस और एक सौ बीस के तहत दर्ज हुआ मामला। आरबीआई ने पेश की मौद्रिक नीति की समीक्षा, ब्याज दरों में कोई बदलाव नहीं। फिल्म उड़ता पंजाब पर सेंसर बोर्ड की आपत्ति से भड़के अनुराग कश्यप, कहा एक दृश्य हटाना भी फिल्म के लिए कत्लेआम जैसा, बॉलीवुड के कई दिग्गजों ने किया विरोध। और अब बुलेटिन की शुरुआत करते हैं हरियाणा के साथ, जहां निजी बस में विस्फोट का एक और मामला सामने आया है। फतेहाबाद के भूना रोड पर आज करीब ग्यारह बजे एक निजी बस में विस्फोट हो गया, जिसमें कम से कम पंद्रह लोग घायल हो गए हैं। हादसे के दौरान बस में पचास लोग सवार थे। इससे पहले छब्बीस मई को भी कुरुक्षेत्रा से चंडीगढ़ आ रही एक बस में विस्फोट हुआ था, जिसमें आठ लोग घायल हुए थे। पानीपत में तेरह मई को लोकल ट्रेन में धमाका हुआ था, जिसमें कोई घायल नहीं हुआ था। महीने भर के भीतर ये हरियाणा में तीसरा ब्लास्ट है। पहले हुए दो धमाके एक ही तरह के थे और अब जो धमाका हुआ है उसकी जांच फिलहाल जारी है। और अब रुक करते हैं अगली खबर का। सुप्रीम कोर्ट ने मथुरा में हिंसा की सीबीआई जांच कराने की गुहार को खारिज कर दिया है। याचिका में उत्तर प्रदेश सरकार को ये निर्देश देने की मांग की गई थी कि वह मामले की जांच सीबीआई से कराने की सिफारिश करे। बीजेपी नेता अश्विनी उपाध्याय ने ये याचिका दाखिल की थी, जिसे खारिज करते हुए कोर्ट ने कहा कि मथुरा मामले पर केंद्र सरकार सीबीआई जांच थोप नहीं सकती। इससे पहले याचिकाकर्ता ने इस मामले पर जल्द सुनवाई की गुहार लगाई थी और कहा था कि हिंसा के बाद घटनास्थल पर मौजूद साक्ष्य नष्ट किए जा रहे हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक मथुरा के जवाहर पार्क मामले में करीब दो सौ गाड़ियां जलाई गई थी। उन्होंने कहा कि घटना की गंभीरता को देखते हुए मामले की जांच सीबीआई को सौंप दी जानी चाहिए। आपको बता दें कि हिंसा में दो पुलिसकर्मी शहीद हो गए थे और बाईस उपद्रवी मारे गए थे, जिसमें संगठन के सरगना रामवृक्ष यादव की भी मौत हो गई थी। और अब अगली खबर प्रधानमंत्री मोदी से जुड़ी। पांच देशों की यात्रा पर निकले प्रधानमंत्री मोदी आज अमेरिका पहुंचे, जहां वाशिंगटन डीसी एयरपोर्ट पर उनका भव्य स्वागत किया गया। वहां मौजूद लोगों ने मोदी मोदी के नारे लगाए। वाशिंगटन पहुंचने के बाद पीएम मोदी ने थिंक टैंक से मुलाकात की। पीएम वाशिंगटन में एक सांस्कृतिक समारोह में भी शामिल हुए। मोदी को यहां अनोखा और बेशकीमती तोहफा मिला। दरअसल भारत से तस्करी कर ले जाई गई दुर्लभ सांस्कृतिक कलाकृतियों को अमेरिका ने लौटा दिया है। इन कलाकृतियों की कीमत लगभग दस करोड़ डॉलर बताई जा रही है। इसके बाद पीएम मोदी ने कोलंबिया शटल हादसे में जान गंवाने वाली अंतरिक्ष यात्री कल्पना चावला सहित अन्य लोगों को श्रद्धांजलि दी। पीएम मोदी आज रात अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा से मुलाकात करेंगे। इस दौरान एन एस जी समेत कई मुद्दों पर बातचीत संभव है।
और अब अगली खबर बिहार से, जहां